लड़कों और लड़कियों में एक फर्क होता है लड़किया किसी को परक्टने से नेडरती वहाँ बेजी जग किसी को परक्ती है एक दो महीने उसके साथ रहती है और लगातार उसे परक्ती जाती है और जहाँ वहाँ मैशुस करती है कि इस आदमी में गड़बड है तो वहाँ उसे छोड़ कर भाग जाती है एक सवाल मुझसे अक्सर पूछा जाता है लड़कियों वो क्या चाहिए तो इसका जवाब है लड़कियों का दिमाग बस दो हिस्सों में सोचता है सुरक्षा और आनन तुम्हें अपने ब्यावहार से और अपने बातों से उसे यकिन दिलाना होगा कि तुम मेरे साथ सुरक्षित रहोगे वहाँ बातों बातों में तुम्हें समझने के कोशिश करती रहती है चाहे उन्हें एक महीना लग जाए या चाहे दो महीना लग जाए वहाँ पड़े आराम से तुम्हें परखती रहती है लड़कियों का तुम्हें परखने का तरीका यहां होता है कि वो तुमसे एक बात कहती है और तुम्हारा रियक्शन चेक करती है कि तुम बदले में क्या जवाब देते हो इसलिए लड़कियों को reaction बड़े सोज समज़ कर दिया करो लड़किया तुम्हे कुछ करकर देखती है यहां चेक करती है कि तुम इस बात का क्या reaction देता हो क्या तुम चीड़शिड़े और कमजोर इंसान हो क्या तुम हर बात को दिल पर लगा लेते हो या हर बात मान लेने वाले वेटर हो क्या तुम्हारा अपना भी कोई फैसला है या नहीं लड़किया बड़ी चालाक होती है वह तुमसे कहेंगे कलना एक अंडोर नमबर से कॉल आया और फोन रिसिप करते ही बंदे ने आयले भी बोल दिया और मिलने भी बुला रहा था अब तुम हैरान हो जाओगे कि तुम कन्फ्यूज हो जाओगे कि तुम्हारा नमबर उसके कहां से मिला मैंने देखा है लड़किया अपने बॉइफरेंड को रात के बारा बज़े कॉल करकर बोलती है मैंने आपके नीम खरब की ना मैं बहुत बुरी हो ना लड़किया कहती है कल मैंने मेरे पुराने वाइफरेंड को फोन किया था मैं देखना चाहती थी कि अभी मैं उसे याद हूँ या भूल वाल गया और तुम परिशान हो जाता हो इसका क्या रेपलाई दो लड़किया तुम्हारा रेक्शन चेक करके तुम्हारी मेंटल एविट लिओ पर रखती है बहुत देखती है यहाँ इनसान किसी प्रॉबलम को कैसे फेस करता है यहाँ क्या रेक्शन देता है और वहाँ भी आते करते हुए देखने की कोशिश करती है कि कही तुम मुसीवात में भाग तो नहीं जाओगे क्या तुम कोई एक इनसान हो जिसके साथ वो घुमने जाएगी तो वो सही सलामत घर वापस आ पाएगी लड़के आज में जीते है लड़के किसी भी लड़की के साथ एक महीनी के प्लानिक बना कर चलते है वो आदे घंते के मुलाकात में यहाँ डिसाइट कर चुकी होती है कि हम़रे कितने बच्चे वेंगे क्या एक अच्छा बाब बनने के लाइक है क्या मेरे बच्चों को सुरक्षा दे पाएगा या किसे मेरे बच्चों को अंधरे में एक जेक से दूसरे लगा जे ले पाएगा ये आदमी जितनी हिमत मिजमे ढून रहा है क्या उतनी हिमत उसमें है बहुत लगातार चेक करती रहती है कि तुम कितने पानी में हो और मेरे पास भीड से भीड लगी आ रही है जिन्होंने उल्टे सिधी रियाक्शन देकर अपने लाइफ की बहतरीन लड़की खो दी है लड़की अब बिल्कुल लिहाज नहीं करती है अगर उसे तुम में एक भी कमजोरी नज़र आई तो तुम्हारा दिल कुछार कल चली जाएगी वो तुम्हारे आसु नहीं देखेगी वो तुम्हारे टूटा हुआ दिल नहीं देखेगी वो तुम्हारे सैट सॉंग नहीं सुनेगी